नमस्ते दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का एक वर दुबारे से आपके अपने चैनल विया स्टॉक्स में दिल से अगर आप चले हमें नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए साथ बेल को दो आना आप सब्सक्राइब कर सकती हो सभी लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे अब सब्सक्राइब करती है आज हम बात करेंके लौ आख स्टेशे की लेटेश यू चैसा आपको पता है ने अच्छी-कति-मूव देने के बाद स्टॉक में यह लोड्ट सख्रिट में एक रियास में क्क्या करने सकते हैं वाएसे स्टॉक में बड़ी अपने मिल सकती हैं प्रेटिंगे हिसाप से, सर्फ एक बात जानलू, अगर आप इस एक बात को फॉलू कर लो के स्टॉक में, तो भाई इतना मैं आपको बोल देना चाहता हूँ कि आपका पैसा फसे गा नहीं और आपका पैसा ट्रेप नहीं होगा, अगर आप ने ये बात को फॉलू कर लिया, देखो क्या बात है उसके वीडियो को अंतक देखना और लास्ट टाइम आने वीडियो आइधिंग अक्तूबर के महीने बनाया था आपको बताया था स्टॉक में आप क्या कर सकते हो उसी तरीके से स्टॉक में प्राइडक्शन हुआ अब स्टॉक में क्या कर सकते हैं जाने का पर रियास करते है इस चोड़े से क्लिप के माथे हमसे तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना ठेक है ऐसे वीडियो आप ले बनाता रहा तो हमाना कॉमेंट पका करना नीचे किसी ने कॉमेंट किया था मुझे लगा चलिए एक से उप प्राइब क्लास होती है कल भी संडे आ रहा तो डेफिनिटी कल भी प्राइब क्लास होगी तो अगर आपको प्राइब क्लास का लिंक से यह तो simply मुझे मुझे मेडिच आउट करो मेरे इस्सेग्राम चैनल पर ट्रिटर पर मैसेज करो और स्कीन शॉट के साथ करना मतल्या संडे दूँगा आपको क्या करना है एक वर मैसेज करने के बाद हर संडे यह आपको काम करना यह मैं आपको लिंक्स दे पाउंगा और वाइस सोरी देख सकते या ज़्या लोग है और लोग आपके सामने है, stock में लोड सकेट लगा है, और एक मेहें वे stock ने 47% का गेन दिया है, देख सकते हो, जैसे मैं लास्ट वीडियो आपको बताया था है, stock के एक range breakout किया है, यहाँ range में आप stock को एक प्मेट करके चल सकते हैं, प्राणी वीडियो होगी, clip वीडियो होगी, जो last month म मैंने आपको बनाया थी, दिखाया थी, वो भी सुनाओंगा, उसको देखना, उसको आपको सीखने को मिलेगा, और यहाँ से stock ने अच्छा काता है, यहाँ बिक आउट देती है, stock ने बिक आउट दिया है, अब stock में वीडियो प्रॉफिट भी भी आ गई है, ठीक है, अब stock दोस्तों, गल्पी नहीं करना, अगर आप मेरे subscriber हो, आपको stock में opportunity class ली है, ठीक है, वो opportunity दोस्तों, टीम लोपे के levels में थी, यहाँ पर, आप पता नहीं आप लोगों को कितने लोगों ने stock पर पैसा लगा है, मैंने personally पैसा लगाया था, ठीक है, और मैंने थोड़ा पर profit भी कर लिया है, ठीक है, मैंने पूरे की quantity नहीं बेची है, मैंने इसका reason क्यों नहीं बेची है, दो reason है, अभी आपको एक reason बताऊँगा, और सबसे बड़ा reason दोस्तों, यह है कि promoters की holding को यहाँ पर increase होई है, और यह जब इंक्रीज होगी है, मेरा तो भाया, यह अनुमान कहाता है, इसलिए मैंने stock में अभी तक hold करके रखा हुआ है, हाँ, छोटा फोटा profit book मैंने कर लिया है, हाँ, लेकिन long term मेरा target stock का देखो मेरे साब से है, ठीक है, और दूसरा जो reason है, यह stock को मेरा hold करने का क्या reason निकल के आता है, वो है simple moving average, जैसे मैंने आपको पुराने वीडियों शेर करने के बार, अब बात करते है, प्राइजिक्शन के बारे में, दूसरों देखिए, लास्ट जब वीडियो बनाया था मैंने, तो यहाँ range में ट्रेट करता है, लगता है stock, और देखो इस महीने stock ने पूरा का पूरा एक महीना इसी area में बिता दिया, आप देख सकते हो आपके सामने में चार्ट खुलाओगा, आप खुर भी जाके चार्ट खोलो, पूरा एक महीना यहाँ बिता दिया, यह पुझे एक range में बनते है, मंतली range, और इसी range में I can see the breakout, यह जो range बनते है, इसी range में पूरा एक breakout हो रहा है, और बोस एक महीने stock में एक range में बिता देख ताइट range में, और जो भी stock कभी भी एक range में trade करता है, समझ जब भी उस range का breakout होता है, stock में एक बहंकर वाली तेजी आपकी है, बहंकर वाली मतला उपर के levels की बात कर रहा हूँ, और हमें integration क्या मिले, stock में उपर की तरफ ही breakout किया, कैसे, आपको याद होगा, last video मैंने ट्रेलें ट्राओ करेती, ठीक है, और यहाँ यहाँ यह रजिसन लिया, और यहाँ इसने यहाँ इसको breakout दिया, क्याहाँ यहाँ पर देख सकते यह रहा, इस candle ने इसको breakout दिया, मतला कल breakout हो चुगा रहा है, तीनो पर 20 पैसे के आप सपास, लेकिन अपडेट आपको अभी कर रहा बिल्कुल अच्छा का था, ट्रेल्लाइन का अबर breakout हुआ है, मतलब अच्छे कासे, जो उसका highs था, close करने के बाद, उसका high भी break हुआ, यहाँ तो break नहीं हुआ था, लेकिन यहाँ हो गया, समझ गे, तो इसको बोलते है, ट्रेल्लाइन का breakout, मतलब चार्ट पैटर्न में का एच्छा breakout मिल रहा है, अब बात करते, स्टोक को कहाँ भाई कर सकते, रहो यह रेजिशन एरिया भनता, 3,35 एक सपास, 3,35 एक सपास, चाओ तो आप स्टोक को यहाँ, अपने एक रुपे बीस भाई किया, तो 3,35 ऩो पर आप स्टोक को भाई करके चल सकते हूँ, लेकिन मेर तो दो रूपे सकतर पैसे का आपको ट्रेलिंग फ्रोप लगाना है जिन्नोंने लॉट ट्रम के लिए करना चाहते हैं मतलब सोचो की पोजीचेनल बाए करना एक दो हकते के लिए तो वो स्टॉपोस लगाएंगे 2 रुपे 70 पैसे के आसपास और 3 रुपे 35 पैसे, 3 रुपे 40 पैसे, 3 रुपे 50 पैसे मैक्स ये एंट्री रहेगी इस स्टॉप में, अगर आप बोलों के ज़र कल अगर अगर अपर सक्रिट में खुलता तो क्या करें, बहुत सिंपल है बहुत ये स्टॉप और BSC दोनों में कापकाज होता, देखो आज स्टॉप में अपर सक्रिट नहीं लगा रहा, ट्रेडिंग हो रही थी, और अच्छे काज में वाल्यूम के साथ हुआ है, एक अक्टूबर में 4 मिलियन का वाल्यूम है, स्टॉप में ट्रेडिंग हो ही, अगर इसको आपके तारगेट निकल के सकते हैं, तो मतलब पहला जो टारगेट रहेगा, लास विंग निकल के आता है, स्टॉप में बड़ी पेजी आपको दुबारा से देखने को मिल सकते है, लेकिन स्टॉप बोस दो रुपे असी वैसे है, आपने फालू करना है, इस्ता समझ आप पर ब्रेक आउट हुआ जैसे मैं लास्स वीडियो आपको बताया था कि इस टॉक में ब्रेक आउट हो सकता है दीको आप देखें पर तक गया अल्मूस तीन पर चालीज पैसे से अल्मूस आपका पांच पर बीस पैसे तक मतलब आप बोसुकर इन शॉट आउप मात्र और शॉट पर देखेंगे गया अब क्या करना आपको दोस्तों मैं यहीं बोलूँ हुआ देखो अगर आपको लगता है यह लूंग टर में अच्छा कर सकता है यह आपको अपको दोका देता है दोका मतलब यह लोड़ सकेट लगा था एक लिव़ बावन पैसे में लो लग साइधा दो रूपय असी पैसे का स्टॉप्लोस लगाना है देखो यहां लोगर से लगा फुला दुबार उपड़ गया तो समझ सकते हो कि स्टॉक का साइकल कैसा मंदली चार्ट में आपको देखने को मिलेगा स्टॉक लगातार पर ही जारा नीचे नहीं किरता है ठीके अब ठीक मार्केटर में कुछुन यूज आ सकते हैं मुझे नहीं पता है क्या न्यूस आएगी पर्सुली मैं को इंसाइटर बंदा नहीं हो यो कि मुझे पता होगा मैं इंपलिक चार क rows 50 गरता रुप्य से ज्यादा का लॉस नहीं ले सकता या तो मैं इंवेस्पेंट कर रहा हूं या कुछ भी कर रहा हूं अगर यहां रुप्यासी पैसे का मेरा पैसे का लगाऊंगा और टागेट कमसे को एक रुप्य मनला डबल का रिख से रहा हूं अगर मैं पूचिशनल कर रहा हूं तो वन भी ठीक है और मार्केट की कंडिशन देखके मैं इस व्याइट कर दूगा यह आपको समझेना पड़ेगा ठीक है अगर आप लोग गल्ती करक क्योंकि आप देखो फिर आपको बेस्टी ऑफ्ष्व मार्केट नहीं पता फिर सी को पहले कि बेस्टी ऑफ्ष्व मार्केट क्या होता है इन सबकी हेल्प लोग अगर यह आपने समझे लिया ना तो आपकी एंट्री और स्वाप्लोस पर अच्छी हो जाएगी और आपकी हेंट्री करना अच्छा हो गया तो भया आपने तो 99% जीत लिया ठीक है उसके बाद आपको money management पर काम करना बस ठीक है बाई यह बोलूँगा कभी फ्रेट डालो या लो तो तो देखा करो कि आपका लॉस कितना है प्रॉफिट के बारे मत सोचा करो कि यह टाग कि आपका 100 प पावर है जी लोग कैसे खेलना तब आएगा तुम्हें जब तुम्हें अपने अवकात के अनुसार अपने प्रॉपर डिस्सिप्लीन के साथ इंवेस्मेंट करोगे यह थोड़ना कि आपने कुछ भी स्टॉप में डाल दिया कुछ भी डालोगे तो टैमेरी लोस होने वाल है फुल टाइम यहां पर अभी बहुत टाफ है टाफ करना बहुत टाफ है स्टॉप में आपके साइकल ऐसे चीन होती है अभी तो आपका आपको उपर के गिरिन गिरिन दिखे रहे है के अंदिल जब स्टॉक्स कंसोलिडेट करेगा रेंज में जाएगा डाउं ट्रेंट आ आपके लिए नहीं बना है ठीक है इंट्रेंट से दूरी बना के रखो इन्वेस्टिंग करो स्विंग करो पूचिसनल करो बस यह तीम चीजे करो कर सकते हैं इंट्रेंट से दूरी बना के रखो जितना दूरी बना के रखो के सही रहेगा ठीक है बाके मिलते हैं नेक्स में